तो हेलो सो व्हाट्सअप गाइस, कैसे हो आप सभी लोग। स्वागत है आपका जीटीए की एक और नई और ब्रांड न्यू वीडियो के अंदर। अब गाइस यार आज की इस वीडियो के अंदर मैं आज आप सभी को बताने वाला हूं कैसे आप GTA San Andreas Android game के अंदर क्रैश प्रॉब्लम को कैसे फिक्स कर सकते हो। और मैं आपको बताऊंगा कि आपका जो गेम क्रैश होता है वो बार बार ऐसा क्यों होता है और कैसे आप उसे फिक्स कर सकते हो। सब कुछ बताऊँगा वीडियो के अंदर, सब कुछ आपके लिए लाया हूँ गाइस। वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक पूरी देखें गाइस। और मैं आपको बताऊंगा कि आप गेम के अंदर बैकअप कैसे ले सकते हो। तो दोस्तों सबसे पहले तो ये समझ लेते हैं कि आपका गेम क्रैश होता क्यों है। मान लीजिए दोस्तों आपने अभी अभी गेम को डाउनलोड किया है और डाउनलोड करने के बाद जैसे ही आप ऑफलाइन बटन पर क्लिक करते हो तो आपका गेम क्रैश हो जाता है और आप अपने मोबाइल की होम स्क्रीन पर आ जाते हो। तो ऐसा इसलिए होता है गाइस क्योंकि आपका जो मोबाइल का जीपीयू है गाइस, यानी कि पावर we are, माली और एड्रीनो, इसके अकॉर्डिंग आपने अपनी फाइलों को रीनेम नहीं किया है। तो सबसे पहले ये कर लो गाइस, अपने प्रोसेसर के अकॉर्डिंग अपनी फाइलों को रीनेम कर लो, गेम की फाइलों को। उसके बाद गाइस मान लीजिए आप सिटी के अंदर एक्सप्लोर कर रहे हो, यानी कि सिटी के अंदर अपनी कार को या बाइक को चला रहे हो, तो आप किसी एक पर्टिकुलर लोकेशन पर पहुंचते हो तो आपका गेम वहां पर अचानक से क्रैश हो जाता है और आप अपने मोबाइल स्क्रीन पर के होम स्क्रीन पर आ जाते हो। तो एक लोकेशन पर दोस्तों ऐसा होता रहता है क्योंकि गाइस मान लीजिए आपकी किसी लोकेशन की फाइल उस गेम के अंदर नहीं है, तो जैसे ही आप उस लोकेशन पर पहुँचते हो आपका गेम क्रैश मार जाता है। अब दोस्तों जो तीसरा कारण है वो है दोस्तों आपके जो कार की प्रॉब्लम। मान लीजिए आप अपने गेम के अंदर एक कार से दूसरी कार को चेंज कर रहे हो तो अचानक से आपका गेम क्रैश हो जाता है। तो दोस्तों ऐसा आपकी कार के अंदर दिक्कत होती है, उसके कारण होता है। तो दोस्तों आप ऐसा होता रहता है क्योंकि मान लीजिए आप नई नई कारों को डाउनलोड करते हो जो कि आपके जीपीयू के थोड़े से दोस्तों मतलब हाई पावर की है, तो ऐसा होता रहता है। तो आप क्या किया करो गाइस, तो आप देख लिया करो कि किस कार के अंदर आपकी क्रैश प्रॉब्लम आ रही है, तो उस कार को आप रिप्लेस कर दो, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अब दोस्तों एक और बात देखी गई है कि आपकी जो क्लेवो स्क्रिप्ट होती है, जैसे कि आप स्विप करते हो और आपके पास कुछ आ जाती हैं ऑप्शन जिसको आप क्लेवो स्क्रिप्ट कहते हो, उसके कारण भी आप दोस्तों गेम क्रैश होता रहता है कि दोस्तों वो आपकी ऐप के अकॉर्डिंग नहीं हो पाती हैं। तो कैसे आप उन्हें फिक्स कर सकते हो, आप क्या करो एक नई क्लेवो स्क्रिप्ट डाउनलोड कर लो, उसको अप्लाई करके देखो, अगर आपका सही चलता है तो उसको रहने दो, अदरवाइज़ आप अपना पुराना भी कर सकते हो। तो भाई लोग एक और प्रॉब्लम है, जैसे कि मान लीजिए आप सिटी के अंदर कार को चला रहे हो या फिर बाइक को चला रहे हो और अचानक से आपका गेम क्रैश हो जाता है। तो मैं आपको बताऊं इसका सॉल्यूशन तो आप बिल्कुल ही मत ढूंढो गाइस, क्योंकि ऐसा होता रहता है अक्सर दोस्तों। हैवी से हैवी मोबाइल के अंदर भी दोस्तों जो आपका सैन एंड्रियास गेम है एंड्रॉयड के अंदर, वो दोस्तों क्रैश मार जाता है कभी कभी, तो ऐसा होता रहता है, कोई दिक्कत की बात नहीं है दोस्तों। और एक और कारण है जिसके अंदर दोस्तों मतलब आपका क्रैश आएगा ही आएगा, यानी कि आप अपने जीपीयू के अकॉर्डिंग अपने मोबाइल के अंदर ग्राफिक्स को नहीं किए हो, यानी कि आपने यूट्यूब के अंदर किसी की वीडियो को देखा और आपने उसकी ग्राफिक्स को डाउनलोड करके दोस्तों हैवी ग्राफिक्स को डाउनलोड करके अपने मोबाइल के अंदर अप्लाई किया और उसके ग्राफिक्स दोस्तों आप अप्लाई करते हो, तो जैसे ही आपका गेम क्रैश हो जाता है तो आप क्या करो उसके ग्राफिक्स को हटा के अपने नॉर्मल ग्राफिक्स को लगा लो, तो वो ज़्यादा बेटर रहेंगे गाइस। और वैसे मैंने एक वीडियो बनाई हुई है ग्राफिक्स के ऊपर कि कैसे आप GTA 5 जैसे ग्राफिक्स कर सकते हो लो डिवाइसेस के लिए, तो आप चाहो तो उसको कर सकते हो, उसके लिंक मैं वीडियो को डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा।
तो आई होप आपको ये पसंद आई होगी वीडियो। अब मैं आपको बताता हूँ कि बैकअप क्या होता है। सो गाइस बैकअप होता है आपके गेम के अंदर जो आप चाहते हो ANDROID के ANDROID फोल्डर के अंदर आपको एक फोल्डर मिलता होगा कॉम डॉट रॉकस्टार नाम से। तो आप क्या करो, उसको कॉपी करके आप अपने मोबाइल के जो कार्ड रीडर होता है उसके अंदर आप रख सकते हो, या फिर अगर आपके पास पीसी है तो आप उसके अंदर रख सकते हो। अगर आपका मोड इंस्टॉल करने के बाद गेम क्रैश होता है बार बार, तो आप क्या करो, अपनी गेम की फाइलों को डिलीट कर दो, उस, उस वाली फाइल को कॉपी करके पेस्ट कर दो। जो अधिकतर दोस्तों बड़े-बड़े यूट्यूबर होते हैं या फिर दोस्तों जो गेम खेलते हैं GTA SAN ANDREAS या फिर बाइक सिटी, उनके जो मोड इंस्टॉल करते हैं तो वो उनको तो बैकअप रखना ही चाहिए अपने गेम के अंदर, क्योंकि मान लीजिए आप कोई भी मोड को इंस्टॉल कर रहे हो तो आपको पता नहीं कब गेम क्रैश कर जाए या फिर गेम स्टार्ट ही ना हो, तो बैकअप रखना बहुत ज़रूरी है। अगर आपके पास कंप्यूटर है या लैपटॉप है, कोई अच्छा सा मोबाइल है, तो उसके अंदर आप फाइल को कॉपी कर लो जो कि फ्रेश फाइल हो, तो इससे आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी, क्योंकि अगर आपका गेम क्रैश हो होता है तो आप तुरंत ही उस फाइल को रिप्लेस कर सकते हो। तो आई होप आपको एक छोटी सी वीडियो पसंद आई होगी, तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस को लाते रहता हूँ। तो भाई लोग लाइक करो, वीडियो को शेयर करो, अपना सपोर्ट दिखाओ गाइस, मुझे आपके सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है गाइस। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो दोस्तों के साथ शेयर करो और मुझे comment करके बताओ कि अगर आपका गेम क्रैश होता है तो आपका गेम कहाँ पे क्रैश होता है, क्योंकि मैं नेक्स्ट वीडियो लाऊंगा तो उसको आपका सॉल्यूशन बिल्कुल अच्छे से दे पाऊँगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, एंड गुड बाय।